Hi everyone exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम बात करने वाले हैं Allahabad university non teaching post 2024। इसमें हम बात करेंगे लेवल वन की। आपको पता है कल आपके जो है एग्ज़ाम के कुछ पोस्ट के जो है syllabus को जारी कर दिया गया है। कल रात को ही आपको वीडियो अवेलेबल कराई गई थी और जो पीडीएफ आई हुई है, यानी जो नोटिस आई है यूनिवर्सिटी की तरफ से, उसको भी टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया था कल ही। तो अगर आपने ना देखा हो तो देख लीजिएगा। आप चाहें तो ऑफिशियल वेबसाइट इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की जाइए, वहाँ सर्च करिए, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। हम इसमें लेवल वन की बात करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको पता है कि एमटीएस जो है आपके लेवल वन की जॉब है और जो आपका जारी किया गया है syllabus वो लेवल वाइज जारी किया गया है, यानी लेवल वन, लेवल टू और सिक्स, सेवन, इतने लेवल में जो भी पोस्ट आ रहे हैं उनके ही एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे। ऐसा नहीं है कि बाकी के नहीं होंगे, उनके भी होंगे, लेकिन अभी जो रिसेंटली जारी किए गए हैं नोटिस, वो ये सिर्फ उन्हीं लेवल के लिए है। फ़िलहाल इस वीडियो में केवल हम बात करेंगे लेवल वन में एमटीएस के लिए। और आप लोग को ये डाउट है कि लेवल वन में और भी तो पोस्ट हैं, तो क्या सभी के एग्ज़ाम होंगे इसी syllabus के अकॉर्डिंग? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ऐसा नहीं है। लेवल वन में केवल एमटीएस पोस्ट में ही आपके रिटन एग्ज़ाम के लिए अभी syllabus जारी किया गया है। तो आप लोग इससे परेशान ना हो कि आपके भी आ चुके हैं। अभी मैं दिखा रही हूँ आपको वो नोटिस जहाँ पर ये चीज़ लिखी हुई है। देखिए, ग्रुप सी में जब लिखा हुआ है लेवल टू, तो ग्रुप सी के लेवल टू में जितने पोस्ट आ रहे हैं सभी के लिए सिमिलर है आपका जो है syllabus. लेकिन लेवल वन में केवल एमटीएस के लिए इन्होंने जारी किया है अभी syllabus, और लेकिन लेवल वन में और भी पोस्ट हैं जिनके लिए अभी कोई भी चीज़ नहीं बताई गई है। तो इंतज़ार करिए, आपके लिए भी नोटिस अलग से जारी की जाएगी। दूसरी बात यह है कि जिनके अभी नहीं आए, जैसे लेवल फोर, जैसे आपके लाइब्रेरी अटेंडेंट या लेबोरेटरी असिस्टेंट, इन सब पद के लिए आप परेशान हैं, स्टेनोग्राफर, आप सबके भी आएंगे नोटिस, लेकिन उसके संबंध में अभी जारी नहीं किया गया है। तो जिनके आ चुके हैं वो अपना देख लें। और कल भी मैंने डिटेल वीडियो बनाई थी, आज सुबह ही आपको एक वीडियो अवेलेबल कराया गया है जो कि लेवल टू पे था। लेवल टू में आपके जैसे कि junior office assistant, driver, mechanic और एक दो पोस्ट और हैं जिनके शामिल थे, उनके विषय में आपको जानकारी दे दी गई है। इसमें हम बात करने वाले हैं संपूर्ण पाठ्यक्रम की एमटीएस को लेकर। इसमें डिटेल आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आपको कहाँ से क्या चीज़ें पढ़नी है। स्टडी मटेरियल, बुक्स, सभी इसके विषय में बात करेंगे। सबसे बड़ा मुद्दा है आप लोग के करंट अफेयर का। करंट अफेयर के विषय में आप लोग कई दिनों से पूछ रहे थे कि कितना पढ़ना पड़ेगा, वन ईयर का, सिक्स मंथ का। तो सिक्स मंथ का सफिशियंट होता है करंट। यूपी का भी करंट आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि जो यूनिवर्सिटी आपकी है, है तो सेंट्रल की, लेकिन है कहाँ, उत्तर प्रदेश प्रयागराज की है, तो आपको उसके विषय में भी पढ़ना होगा। चैनल के माध्यम से क्या हेल्प होगी आपको, जैसे हर स्टडी मटेरियल आपको दिए जा रहे हैं, टेलीग्राम पर सब कुछ मिलता है, वैसे ही मिलता रहेगा। बाकी आपको अपने स्तर से भी पढ़ाई करनी पड़ेगी। आइए हम देख लेते हैं syllabus की क्या-क्या चीज़ें आप में इंक्लूड की गई हैं।
और जो सिक्स मंथ के करंट अफेयर है, मतलब जब आपका एग्ज़ाम जैसे कंडक्ट हो रहा है, ये मान के चलिए जून तक अगर नोटिस आती है तो जून के बाद आपके एग्ज़ाम होंगे। तो आप लास्ट दिसंबर से अपना कवर करने स्टार्ट करिए पहले करंट अफेयर और जो योजनाएँ हैं इंपॉर्टेंट सेंट्रल की भी और यूपी गवर्नमेंट की, उन सबको पढ़ना है आपको। एजुकेशन के क्षेत्र में अगर कोई बदलाव हुए हैं, कोई योजनाएँ आई हैं तो उसको भी पढ़ना पड़ेगा। मेरे द्वारा तो आपको दी ही जाएँगी चीज़ें, पर आपको भी अपने स्तर से पढ़ाई करते रहना है, ठीक है। तो आइए हम उस नोटिस को सबसे पहले देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं, उसी में आपको हर एक चीज़ पता चलेगी। और निगेटिव मार्किंग, निगेटिव मार्किंग है, जितने भी पोस्ट हैं सभी में निगेटिव मार्किंग होगी ज़ीरो पॉइंट फाइव की। स्क्रीन पे आप देखेंगे यहाँ पर syllabus for recruitment for non teaching group C level one. देखिए यहाँ पे level 1 ज़रूर लिखा है, लेकिन यहाँ पर एम टी एस लिखा हुआ है, तो एम टी एस के लिए ही इन्होंने अलग से जारी किया गया है, क्योंकि अगर सिर्फ level 1 के लिए होता तो केवल लिख दिया जाता ग्रुप सी level 1, और अगर level 1 के और भी पद इसमें शामिल होते तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलता, पर ऐसा है नहीं। तो level 1 में एम टी एस के जो अभ्यर्थी हैं ये syllabus सिर्फ उनके लिए है। तो इसमें क्या है, स्किल टेस्ट नहीं होगा, लेकिन कुछ ऐसे पद होंगे जो कि स्किल टेस्ट कंडक्ट हो सकते हैं, जैसा कि विज्ञापन में शुरू में लिखा हुआ था। उसके लिए भी कुछ है फिक्स पद जो कि स्पेशल क्वालिफिकेशन के अंतर्गत आएँगे, उनके लिए है। कोई भी स्किल टेस्ट कंडक्ट नहीं होगा किसके लिए, जो कि नॉर्मल अगर आपने डायरेक्ट मान लीजिए आपने ट्वेल्थ किया, आपने फॉर्म डाल दिया है, टेंथ किया था, आईटीआई किया था, उसके समकक्ष तो आपने डाल दिया है फॉर्म, तो उन सभी लोगों के जो है इसमें एग्ज़ाम होंगे। आइए देख लीजिए syllabus के बारे में बात करते हैं। आपके टोटल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कितने आएंगे, हंड्रेड आएंगे। एमसीक्यू फॉर्म में आएगा, हंड्रेड क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, लेकिन वो जो है दो सौ मार्क्स के होंगे, मतलब एक क्वेश्चन दो नंबर का आपको होगा। पेपर का मोड क्या होने वाला है, तो पेपर आप मान के चलिए नाइन्टी नाइन परसेंट आपके ऑफ, ऑफ, ऑफलाइन पेपर ही होंगे, ऑफलाइन मोड में होगा। निगेटिव मार्किंग कितने की है, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव की निगेटिव मार्किंग होगी। एक क्वेश्चन सही करेंगे तो दो नंबर मिलेंगे और चार क्वेश्चन आपके गलत होते हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क्स जो है आपके काट लिए जाएंगे। अब यहाँ पर ये देखेंगे आप आपके syllabus में क्या-क्या चीज़ें रखी गई हैं। जैसा कि पहले ही इन्होंने बताया था, सेम वही पैटर्न है, पर इन्होंने सब टॉपिक भी बताए हैं, लेकिन कुछ चीज़ें बताई गई हैं, कुछ चीज़ें नहीं बताई गई हैं। जैसे इंग्लिश और हिंदी की बात करें, कुछ चीज़ें मेंशन है, जैसे एंटोनिम, सिनोनिम, सेंटेंस करेक्शन। देखिए जो सेंटेंस करेक्शन है ये तब आप कर पाएंगे जब आपको कंप्लीट पार्ट्स ऑफ स्पीच की नॉलेज होगी। और इसमें क्या करना है आपको, देखिए एमटीएस का हो चाहे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का हो, हो सकता है कुछ ऐसे कैंडिडेट हों जो दोनों पद के लिए अप्लाई किए हैं। सिमिलर है आपका, सिर्फ एक ही चीज़ ऐड हुआ है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट में, वो है आपका मेंसुरेशन, मतलब मैथ का एक चैप्टर मेंसुरेशन दिया गया है।
उसको बस बाकी आप में सब कुछ अलग है सेम टू सेम है दोनों लोगों में, कुछ भी ऐसा नहीं है अलग। तो आपको एंटोनिम्स, सिनोनिम्स और ये सारी चीज़ें पढ़नी है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए भी और इसके लिए भी। हिंदी की बात करें तो विलोम, पर्यायवाची शब्द, अर्थ, संधि विच्छेद, एकार्थी शब्द, मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ इत्यादि। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतने ही टॉपिक है, इसके अलावा भी जैसे समास से संबंधित और वर्णमाला से संबंधित प्रश्न आएंगे, क्योंकि यहाँ इत्यादि लगा हुआ है तो इसके अलावा भी चीज़ें आ सकती हैं। तो आपको पहले से ही एमटीएस के लिए बना हुआ है प्लेलिस्ट एमटीएस के नाम से, एमटीएस कंप्लीट syllabus, उसको पूरा देख लीजिए। 46 अभी तक मुझे मेरे ख्याल से वीडियो अपलोडेड होंगे, आपके लिए यूज़फुल होगा, वहाँ से पढ़िए। बाकी नई चीज़ें तो आपको दी ही जाएंगी, उसको भी आप पढ़ सकते हैं। रही बात previous year question paper, model paper, तो ऐसा आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है पेपर जमा ही हो गए थे, तो किसी के पास वो सैंपल भी नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे ओ एम आर शीट भी जो है बाद में जो है जारी नहीं किए गए थे आपके आंसर की, ठीक है। तो इसलिए उसके लिए नहीं परेशान होना है आपको। और रही बात कि किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे मॉडल पेपर के लिए, मैं बाद में बात करते हैं कि उसके लिए कैसे क्या चीज़ें करनी है। फिलहाल अभी आपको पूरे टॉपिक को क्लियर करना है। बाकी आगे देखते हैं, थर्ड पोर्शन में आपके रखा हुआ है जनरल अवेयरनेस इंक्लूडिंग रीजनिंग। तो रीजनिंग के भी प्रश्न आएंगे। देखिए चालीस प्रश्न है टोटल, चालीस में से दस मान के चलिए रीजनिंग होगी और थर्टी क्वेश्चन आपके पूरे जीके के आएंगे। इसमें करंट के क्वेश्चन इंक्लूडेड होंगे, क्योंकि जीए है ना कि जीके है। जीए में जनरल अवेयरनेस में आपका करंट अफेयर इंक्लूड होता है, लिखा नहीं है लेकिन इंक्लूड है, ठीक है। और relevant subject for service only one to be attempted, मतलब ये तीन चीज़ें दे रखी हैं, इसमें से कोई आपको एक ही अटेम्प्ट करना होगा। तीन सेक्शन में आपके पेपर आएंगे। तो आपको क्या करना है इसके लिए, सबसे अच्छा क्या है आपका हाई स्कूल लेवल का आपको जनरल साइंस पढ़ लेना है। ये हर जगह अवेलेबल हो जाता है, आप लोगों ने कई बार पढ़ा भी होगा, चाहे आप किसी भी ग्रुप के होंगे, ठीक है। तो यही बेहतर है आपके लिए। नहीं अगर करना चाहते तो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन से आपके थर्टी क्वेश्चन आएंगे और लाइब्रेरी से भी, तीनों ही रहेंगे पेपर में, आपको कोई एक करना है। तो आप जनरल साइंस को सेलेक्ट करिए, ये सबसे बेहतर है। और जनरल साइंस में आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो आएगा। फैक्चुअल प्रश्न ही पूछे जाएंगे, बहुत ज़्यादा डीप में प्रश्न नहीं आएंगे। तो ये बहुत ही अच्छा स्कोरिंग हो सकता है आपके यहाँ से थर्टी क्वेश्चन से, ठीक है। बाकी हिंदी, इंग्लिश और आपको ये थर्टी क्वेश्चन। जीके में तो सभी के लिए प्रॉब्लम होती है, मतलब अगर चालीस क्वेश्चन जीके का है, दस रीजनिंग को हटा दे तीस, तो तीस में से कम से कम एवरेज रखना होगा कि आपको पच्चीस बाईस तक इतना अटैम्प्ट कर सकें आप। निगेटिव मार्किंग है इस वजह से। तो आपके टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं जो कि दो सौ नंबर के होंगे। समझ में आ गया होगा आपको पूरा कि आपका क्या syllabus रखा गया है। यही इतने सारे सब्जेक्ट हैं जिसको कि आपको रिवीजन करना है। नई चीज़ों से बेहतर है कि जो चीज़ें पढ़ी गई हैं उसको रिवीजन बार बार करिए।
बाकी चैनल पे जो चीज़ें पहले से दी गई हैं उसको पढ़ लीजिए, वही सारी चीज़ें आप देखेंगे जो यहाँ दिया हुआ है वो मैंने पहले ही आपको दिया है। डेली आपको वीडियो मिलती ही थी। जो लोग जुड़े हैं चैनल से उनको तो पता है, जो नए जुड़ रहे हैं वो भी जान ले कि आपकी प्लेलिस्ट भी अलग बनी है और सब कुछ है। और स्टडी मटेरियल जो भी मेरे द्वारा दिए जाते हैं वो सब कुछ आपको टेलीग्राम पर मिलता है। और अब आपको जनरल साइंस का जो है एक आपको मैं कंप्लीट एक वीडियो दूंगी जिसमें फैक्चुअल पूरे प्रश्न रहेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज आज आपको मिल जाएगी, उसको पढ़िएगा। बाकी और भी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। प्रीवियस ईयर में कोशिश करना है, प्रीवियस ईयर का मतलब ये नहीं कि सिर्फ यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम में, अन्य किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हुए हैं वन डे एग्ज़ाम में वही रिपीट होने की संभावना होती है। तो चाहे वो हिंदी इंग्लिश हो, जीके हो, या तो आपका जनरल साइंस हो, उन सबको रिपीट करिए, उसको पढ़िए, उससे आपको बेनिफिट होगा। तो इस वीडियो में आपको इतनी ही जानकारी देनी थी। इस पोस्ट से रिलेटेड अगर आपको और भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में उसको क्लियर कर दिया जाएगा। बाकी आप लोग अपनी तैयारी करते रहें, नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलेंगे। जय हिंद।